Hi guys, what's up? I hope all of you doing great. Welcome back to my channel. Channel पे पहली बार आ रहे हैं तो मैं आप जल्दी से अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देती हूँ। मेरा नाम अमृता है और मैं वीडियोस बनाती हूँ baby केयर टिप्स पे, प्रोडक्ट्स पे, मेरे पर्सनल वीलॉग्स पे। वेल, आज का जो वीडियो है हम बात करने वाले हैं R for rabbit कंपनी के stroller की या pram की। वेल, मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप बाहर जा रहे हैं, बच्चों के साथ बाहर ट्रैवल कर रहे हैं, अगर आपके पास एक सही stroller या pram है तो ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा आसान हो जाती है बच्चों को, बच्चों के साथ सही stroller या pram में ट्रैवल करना। तो वेल, आइए इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में बात करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सब्सक्राइब करेंगे तो हमें बहुत मोटिवेशन मिलेगी आपके लिए बहुत अच्छे फ्यूचर में वीडियोस बनाने के लिए। तो आइए जल्दी से प्रोडक्ट के बारे में जानते हैं एंड इसके बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। सो, दोस्तों, ये है वो stroller जिसके बारे में मैं आपसे बात कर रही थी, R for rabbit कंपनी का chocolate ride stroller. Well well, uh, ये stroller जो है वो हम लोग खुद भी लास्ट सेवन मंथ से यूज़ कर रहे हैं एंड हमारा एक फैमिली मेम्बर है है जो कि ये stroller को लास्ट फोर ईयर्स से यूज़ कर रहे हैं। हम दोनों का ही फीडबैक इस stroller का लेकर के अभी तक बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि जो stroller है इंडिया में टॉप फाइव stroller में से एक है एंड ऑब्वियसली उसके पीछे रीज़न जो है वो इसका बिल्ड क्वालिटी है एंड साथ ही साथ ये जो है सबसे ज़्यादा बिकने वाला प्रोडक्ट में से एक है। तो इसका जो डिज़ाइन है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा यूनिक है, बट यहाँ पे stroller के फ्रंट में रेनबो कलर के डिज़ाइन के साथ आता है। बट यहाँ पे मैंने क्या किया है, यहाँ पे एक एडिशनल कपड़ा मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है जो कि आपको ईजिली stroller के लिए ही अमेज़ॉन पे ही मिलता है। तो इसका भी मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जिसको आप आसानी से रिमूव करके इसको वॉश करके वापस से इसमें फिट इन कर सकते हैं। वेल, इस stroller की कैरिंग कैपेसिटी के बारे में अगर मैं आपको आपसे बात करूं तो यहाँ पे आप ज़ीरो से लेकर के थ्री इयर्स तक baby के आप ईजिली अकोमोडेट कर सकते हो। और अगर वेट के बारे में बात करूँ तो अपने ट्वेंटी के जी का वेट जो है ये stroller आसानी से अकोमोडेट कर सकता है। सेफ्टी वाइज ये जो stroller है वो basically E N one thousand triple eight certified product है। And definitely this is the safety wise ये सारे ही एस्पेक्ट को ये जो प्रोडक्ट है वो cover करता है। तो बच्चों को सेफ्टी रिलेटेड आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी ऑब्वियसली अगर आप इस stroller को यूज़ करेंगे। एंड इसका एक और पार्ट जो मुझे पसंद है वो है कि इसका जो हैंडल है वो रिवर्सिबल है। वेल, यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि मैं इसको बैक से आप इसको बहुत ही आसानी से यूज़ कर सकते हो, बहुत ही आसानी से उसको चला सकते हो। बट then अगर आप चाहो तो इसके हैंडल को रिवर्स करके भी इसको चला सकते हो। रिवर्स करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हो दो नॉब दी हुई हैं, यहाँ पे भी नॉब दी हुई है, उसी तरीके से दूसरी तरफ भी उन्होंने एक नॉब दी हुई है। आपको हल्के से इस नॉब को जो है वो ऊपर की तरफ जो है वो पुल करना है और पुल करके इस तरीके से मैं आपको दिखा देती हूँ, इस तरीके से आप इसको शिफ्ट कर सकते हो। तो ये हो गया आपका रिवर्सिबल हैंडल। बट ये मेरा पर्सनल फीडबैक है दोस्तों, जब आप रिवर्सिबल हैंडल जब यूज़ करते हो तो यहाँ से जब आप ऑपरेट करते हो तो उतना स्मूथली ऑपरेट नहीं होता। जब आप पीछे से ऑपरेट करते हो तो उस ऑपरेशन जो है वो थोड़ी सी स्मूथ हो जाती है। तो ये था रिवर्सिबल हैंडल के फीचर के बारे में। वेल, जो नेक्स्ट फीचर मैं आपको दिखाना चाहती हूँ वो तो अमेजिंग फीचर है and actually must have feature है किसी भी stroller पे, एंड वो भी एक रीज़न है जो कि मुझे ये प्रोडक्ट बहुत पसंद आया। तो उसमें दो ब्रेक्स दी हैं दी हैं कंपनी ने। जो पहला ब्रेक दिया है वो है आगे फ्रंट व्हील्स में। ओके, तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जो पहला जो ब्रेक है वो यहाँ पे उन्होंने दी हुई है फ्रंट व्हील्स में। बहुत आसान है इस ब्रेक को ऑपरेट करना। ऑपरेट करने के लिए आप क्या कर सकते हो, बहुत जैसे आप देख सकते हैं सिर्फ एक ही लेग के सहारे मैं आसानी से इसकी ब्रेक को जो है वो लगा सकती हूँ और इसको वापस से मैं हटा सकती हूँ। जो नेक्स्ट ब्रेक है दोस्तों वो उन्होंने पीछे की तरफ दी हुई है, जिसको एक्चुअली में लिंक ब्रेक भी कहा जाता है। तो यहाँ पे ये जो ब्रेक है उन्होंने नीचे की तरफ दी हुई है। अगेन ये भी ब्रेक, इसको भी ऑपरेट करना बहुत आसान है। ऑपरेट करने के लिए आपको सिर्फ एक लेग को यूज़ करके आप इजीली इस ब्रेक को लगा सकते हो। तो आपको मैं बता रही थी कि जो प्रोडक्ट है इसके में आपको three three different reclining position मिलता है। जो फर्स्ट पोजीशन है वो है एकदम स्ट्रेट, मतलब एकदम पूरा बैठने वाली पोजीशन में। एंड जो नेक्स्ट रिक्लाइनिंग पोजीशन है वो है मिडिल। वेल, इसको रिक्लाइन करने के लिए मैं आपको दिखा देती हूँ आप कैसे इसको रिक्लाइन कर सकते हो। रिक्लाइन करने के लिए यहाँ पे जो उन्होंने एक जगह दी हुई है उसको बेसिकली आपको स्टार्टिंग में थोड़ा सा पुश करना है और फिर एक हैंडल है उसको दबा करके आप इसको रिक्लाइन कर सकते हो। तो ये है इसका मिडिल पोर्शन का रिक्लाइनर, कुछ इस तरीके के अगेन सिटिंग पोजीशन में है। और जो लास्ट रिक्लाइनिंग पोजीशन है वो है स्लीपिंग पोजीशन, तो वो भी मैं आपको करके दिखा देती हूँ। ये है last reclining position, sleeping position. So so, दोस्तों ये था रिक्लाइनिंग पोजीशन के बारे में। अब इसके लेग रेस्ट के स्पेस के बारे में भी मैं आपको बता देती हूँ। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आपको दो लेग रेस्ट का स्पेस देता है। एंड uh, यहाँ पे लेग रेस्ट के स्पेस के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है स्ट्रेट, अगर baby आपका सो रहा है तो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। एंड जो सेकेंड लेग रेस्ट का स्पेस है यहाँ पे उन्होंने बटन्स दिए हुए हैं जिसको यूज़ करके आप इसको नीचे कर सकते हो। एक मिनट, यहाँ पे प्रेस करके आप इस तरीके से, अगर फॉर एग्जांपल अगर आपका baby बैठा हुआ है तो ये पोजीशन उनके लिए एकदम best है। एंड इस तरीके से टू पोजीशंस लेग रेस्ट का जो है इसमें ऑफर होता है। वेल, दोस्तों ये था लेग रेस्ट के बारे में। नेक्स्ट जो मैं आपको बताना चाहती हूँ वो है इस प्रोडक्ट के साथ कौन कौन से अटैचमेंट्स मिलती हैं। तो जो सबसे पहला अटैचमेंट जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक फीडिंग ट्रे मिलता है। फीडिंग ट्रे के साथ एक कप होल्डर मिलता है। अगेन अगर आप baby को फीड कराना चाहते हैं इस तरीके से तो आप आसानी से baby को फीड करा सकते हो, या baby का बॉटल अगर आप लेकर के कैरी करना चाहते हो तो आप इसको लेकर के कैरी कर सकते हो। एंड जो नेक्स्ट इन्होंने दी है वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। मतलब हम तो जब भी इस प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं तो आयांश का डायपर बैग जनरली यहाँ पे ही रख देते हैं। तो आप देख सकते हो इसका जो बास्केट है वो बहुत ही ज़्यादा ह्यूज है। मतलब अगर आपको डायपर बैग कैरी करना, बच्चे के तो जनरली बहुत सारे सामान वैसे भी हो जाते हैं, तो अगर आपको वो कैरी करना है तो आप ये बास्केट आसानी से यूज़ कर सकते हो। हम तो बहुत यूज़ करते हैं, हम जहाँ पे भी जाते हैं बास्केट में कुछ ना कुछ आयांश का सामान रहता ही है। तो ये था बास्केट के बारे में एंड ट्रे के बारे में। उसके अलावा जो इन्होंने यहाँ पे दी है ये एक कैनोपी है। वेल, कैनोपी की ज़रूरत क्यों पड़ती है? फॉर एग्जांपल अगर सनी डे है और अगर आपके अपनी baby को बहुत बहुत धूप है और अगर आपको अपनी baby को धूप से बचाना है तो आप यहाँ पे जो कैनोपी जो है वो बहुत यूज़फुल हो जाता है। कैनोपी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे कैनोपी के ऊपर ही अगर ये आपके विजिबल है तो अब मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे इन्होंने एक पिकाबो विंडो भी दिया है, आप ऐसे देख सकते हैं। एंड इसके साथ साथ उन्होंने stroller के पीछे एक मॉस्किटो नेट का होल्डर दिया है जिसमें काफ़ी स्पेस है। बट मैं आपको बता दूं कि इस प्रोडक्ट के साथ आपको मॉस्किटो नेट नहीं मिलता, तो वो आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। बट येस, उन्होंने रखने के लिए स्पेस ज़रूर दिया है, पॉकेट ज़रूर दिया है। सो, दोस्तों नेक्स्ट जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी वो है कि इसको फ़ोल्ड कैसे किया जा सकता है। फ़ोल्ड करने के लिए यहाँ पे दोनों तरफ इन्होंने एक जो है वो होल्डर दी हुई है। होल्डर को बस आपको ऊपर की तरफ जो है वो पुल करना है और जैसे आप पुल करेंगे इस तरीके से जो है वो हाफ क्लोज हो जाएगा। जैसे ये हाफ क्लोज होगा आपको बस आ, आगे की तरफ जो है वो थोड़ा सा पुश करना है और आप देखेंगे this is ready to go. तो ये हो गया आपका stroller फोल्ड एंड बहुत ही आसानी से आप इसके साथ जो है वो ट्रैवल कर सकते हो। सो, दोस्तों ये था इस stroller के बारे में। वेल, अगर आप मेरा फीडबैक इस stroller के बारे में पूछेंगे तो मैं आप इस stroller को बिग थम्स अप दूंगी क्योंकि इसको ऑपरेट करना बहुत आसान है। एंड uh, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैं सिर्फ एक फिंगर को यूज़ करके भी इसको बहुत ही आसानी से ऑपरेट कर सकती हूँ। इसके व्हील्स बहुत ही स्मूथ है, जैसे कि अगर मैं हमारी लैंग्वेज में बोलूँ तो मक्खन जैसे चलते हैं। तो ये था इसके uh, फीड मेरा फीडबैक। बट उसके अलावा दोस्तों मेरा कुछ और फीडबैक भी है। इस stroller का जो वेट है वो है 9.5 kg and 9.5 kg for example अगर आप बाहर फ़्लाइट में ट्रैवल करना चाहते हो तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि stroller जो है वो थोड़ा सा बल्कि है। अगर आप इसको यूज़ करें तो इसको यूज़ करना डेफिनेटली आसान है। एंड इसके बिल्ड क्वालिटी की वजह से ही ये जो stroller है इसका वेट बहुत ज़्यादा हो जाता है। आ, दूसरा जो मेरा फीडबैक है कि आ, इसमें मॉस्किटो नेट नहीं मिलता, जो कि मैं आपको बता चुकी हूँ, तो मॉस्किटो नेट आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। एंड तीसरा जो मेरा फीडबैक है कि इस stroller का हाइट जो है वो एडजस्ट नहीं होता, तो अगर आप हाइट एडजस्ट करने का ऑप्शन इसमें ढूंढ रहे हैं तो वो पॉसिबल नहीं है। बट येस, जैसे कि मैंने आपको बताया कि थ्री रिक्लाइनिंग पोजीशन मिलता है एंड साथ ही साथ आपको टू पोजीशंस लेग रेस्ट का भी stroller के साथ मिलता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो stroller पे, R for rabbit chocolate ride stroller पे।
I really hope कि आपको आज का वीडियो थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव लगा। मैं stroller के बारे में जितना मेरे को आइडिया था या जितना मेरा फीडबैक था मैं आपके साथ शेयर कर सकी। एंड इसी के साथ मैं आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ। अगर आपको ये stroller ख़रीदना हो तो इस प्रोडक्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। एंड अगर आपको कोई और भी सवाल है इस प्रोडक्ट से लेकर रिलेटेड तो आप मुझे कभी भी कमेंट करके पूछ सकते हैं। I definitely get back to you. So उसके साथ दोस्तों मैं आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ और मैं अमृता आपको मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में कुछ नए इन्फॉर्मेशन एंड टिप्स के साथ। एंड तब तक के लिए दोस्तों हैप्पी पेरेंटिंग। आप यूँ ही अपने और अपने बच्चों का ख्याल रखिए और अगर मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।